अब साथियों, एक ऐसा विवादित विषय है जिसको लेकर के इन दिनों rajasthan में बहुत ज्यादा टेंस स्थिति बनी हुई है। टेंस स्थिति इसलिए कि rajasthan के अंदर Meena community versus Hindu community, वास्तविकता में आज से पहले जितनी मेरी समझ रही है या जितनी हम राजस्थानियों की या संपूर्ण भारत की रही है, meena community को पार्ट हिंदू कम्युनिटी का ही माना गया है। लेकिन बहुत सारे लोग जैसे जैसे अपने अपने मकसद होते हैं, पॉलिटिकल एजेंट्स होते हैं या पॉलिटिकल उनके अपने माइलेजेस होते हैं, उसके हिसाब से वो इस बात को अपने लिए यूज कर लेते हैं। और हाल ही में कुछ ऐसा ही समाज को तोड़ने वाला नजारा jaipur में देखा गया। यहां पर साथियों, Meena community versus Hindu community, ये मतलब बहुत ही ऐसी बात है जिसको समझाने में भी मुझे दिक्कत हो रही है कि ये क्या अलग चीज होती है क्या, मतलब ऑलरेडी ये तो सब एक ही हैं, मतलब इसके बावजूद भी ये बात पढ़नी पड़ रही है। लेकिन चलिए, हुआ है इसलिए पढ़ना जरूरी है। हुआ क्या है आइए हम बताते हैं साथियों। हुआ ये कि jaipur के अंदर एक फोर्ट है, आमागढ़ फोर्ट के नाम से उसे जाना जाता है। उसके ऊपर एक ध्वज लगा हुआ था। उस ध्वज को एक अन्य संगठन के द्वारा हटा दिया गया। जो संगठन ने अपना ध्वज लगाया उस ध्वज को फिर किसी और संगठन ने फाड़ दिया। ध्वज की लड़ाई आमागढ़ फोर्ट में हुई। इंटरनल सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ मुद्दा है, आप इससे दरकिनार नहीं हो सकते। इसकी वजह से जिस प्रकार का वैमनस्य माहौल पैदा हुआ है, बहुत सारे न्यूज मीडिया हाउसेज इसको जबरदस्ती ट्रोल किए जा रहे हैं। उन सभी बातों को आज हम अपनी क्लास में बैठ करके इस प्रकार से चर्चा का विषय बनाएंगे कि एक प्रकार से देश के अंदर किस प्रकार से सामंजस्य बना रहे और राजनीतिक लाभ के लिए जो भी व्यक्ति अपना कार्य कर रहा हो वो सफल ना हो। हमारी इतनी समझ हो कि हमारा जो पूरा की पूरा मतलब समाज है वो यूनिफाइड रहे, चाहे कोई किसी भी प्रकार का माइलेज लेना चाह रहा हो, हम मोहरे ना बने। अब इस बात को ध्यान में रखते हुए इस बात को सुने साथियों। हाल ही के अंदर आमागढ़ किला जो कि jaipur के अंदर है, ये सुर्खियों में है। और क्यों सुर्खियों में है, हुआ क्या, आइए मैं पूरा की पूरा आपको बताता हूं। हुआ कुछ इस प्रकार से था, और ये पूरा की पूरा जो आज मैं कवर क्यों कर रहा हूं, ये घटना बहुत दिन से उसमें चल रही है, लेकिन अब ये बहुत ज्यादा मतलब पार्ट बन गया है, इसका डिस्कशन एक अपने आप में एक चर्चा का विषय बन गया है, इसलिए हमें करना पड़ रहा है। हुआ क्या साथियों, ये पूरी कहानी है इस नाम से जुड़ी हुई। तो पहले एक नाम सुन लीजिएगा, amba mata टू अंबिका भवानी। अब ये ये दो शब्द हैं, इन दोनों के बीच में जुड़ी हुई पूरी की पूरी विवाद की कहानी है। साथियों, जब amba mata नाम आता है तो meena community कहती है कि ये हमारी देवी है, amba mata जो है मतलब ये हमारी देवी है। इसके बारे में कौन बोलता है? meena community बोलती है। और ये amba mata का जो मंदिर है ये आमागढ़ फोर्ट में स्थित है। आमागढ़ फोर्ट कहां है? jaipur में है। तो आमागढ़ फोर्ट में जो देवी हैं वो amba mata हैं, और amba mata के मंदिर पर जो ध्वज लगेगा वो amba mata का लगेगा, amba mata का लगेगा, that means meena community के द्वारा ध्वज लगाया जाएगा। क्लियर है? और ये कम्युनिटी जो है ये अपना मंदिर को पूजती है।
वहीं पर हिंदू संगठन, अब मैं हिंदू संगठन इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अखबारों ने यह शब्द यूज किया है, उन्होंने इस amba mata के मंदिर को अंबिका भवानी नाम दे दिया कि यह amba mata नहीं अंबिका भवानी माता का मंदिर है। अंबिका भवानी माता का मंदिर है इसलिए इस पर भगवा ध्वज फहरेगा। तो भगवा ध्वज फहरेगा, ये तो हो गया हिंदू संगठनों की कहानी, और amba mata का ध्वज फहरेगा ये हो गया साथियों मीणा कम्युनिटी की कहानी। अच्छा, दोनों के दोनों भिड़ गए किस बात पर? पहले तो हुआ ये कि जो यहां ध्वज लगा हुआ था उस ध्वज को अंबिका भवानी के जो पक्षधर थे उन्होंने अपने ध्वज से रिप्लेस कर दिया। ये मीडिया रिपोर्ट्स में आया है, कुछ वीडियोस भी हैं हमारे पास में, हम उनको भी बताएंगे। आप इसको देख सकते हैं यहां पर ये जो ध्वज आपको दिखाई दे रहा है ये सैफ्रॉन ध्वज जो भगवा ध्वज कहला रहा है, इस ध्वज को आप देख सकते हैं कुछ लोग रस्सी से पकड़ करके गिराने की कोशिश कर रहे हैं और गिराया भी गया। गिराया गया तो कुछ इस प्रकार के नजारे भी दिख करके आए जिसकी वजह से बहुत ज्यादा उग्र माहौल बन गया, लोगों के बीच में लड़ाई की स्थिति भी बन गई। ये तो समाज के कुछ वर्ग के लोग ऐसे भी हैं जो शांति स्थापित करने का प्रयास करते हैं, उनमें से आप और हम भी हैं, इस बात को समझें। तो फिलहाल के लिए इस प्रकार का जो कार्य हुआ, ये ध्वज गिराने की जो घटना है ये काफी ज्यादा चर्चित हो गई। चर्चित इस प्रकार से हुई कि ये जो ध्वज है ये अंबिका माता का नहीं amba mata का है। अब कौन-कौन अपने बारे में क्या कह रहा है जरा इतिहास जानते हैं। साथियों, jaipur के बारे में अगर मैं आपको बताऊं, जो rajasthan की राजधानी है, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। यहां पर once upon a time Meena community का ही शासन हुआ करता था। मतलब आप ऐसे समझिए कि jaipur जो था वो पहले आमेर के नाम से जाना जाता था। आज भी आप अगर jaipur घूमने आते हैं तो आमेर फोर्ट घूमने जाते हैं, तो आमेर के नाम से जाना जाता था। ढूंढाड़ और आमेर इसके पुराने नाम हुआ करते थे और इसको मीणा ट्राइब्स के द्वारा टेंथ सेंचुरी तक रूल किया गया था। यानी कि इस पर जो पूरी तरह से रूलिंग थी वो मीणा ट्राइब की ही थी और यहां पर यह रहा करते थे। लेकिन बाद में यहां पर कछवाहा वंश का शासन आया और वो कछवाहा वंश का शासन पूरे एक हजार साल चला। नौ सौ सड़सठ से लेकर के उन्नीस सौ उनचास तक यहां कछवाहा वंश का शासन हुआ। जैसे होता आया है कि भाई हमेशा जो पावरफुल है वो लेस पावरफुल को हटाएगा और अपनी जगह वो बना लेगा, ऐसे ही यहां पर हुआ। और इस प्रकार से इस जगह के ऊपर नाइन नामक जो जगह है इसके ऊपर किसका कब्जा रहा, फिर कछवाहा वंश का रहा। इसी कछवाहा वंश के एक राजा हुए जिनका नाम था आमागढ़ फोर्ट, जिसको जिनका निर्माण किया उनका नाम था महाराजा सवाई जयसिंह, जिन्होंने आमागढ़ फोर्ट का पुनरुद्धार करवाया। तो अब मीणा कम्युनिटी का कहना है कि इस आमागढ़ फोर्ट में जो मंदिर में रखी हुई प्रतिमा है वो प्रतिमा वास्तविकता में amba mata की है। जब हमारा शासन हुआ करता था उस समय की प्रतिमा है। वहीं पर जो राजा के पक्षधर हैं या और जो अतिरिक्त यानी मीणा कम्युनिटी के अलावा जो हिंदूवादी संगठन है, उनका कहना है कि सवाई जयसिंह जी के द्वारा इस पूरे पूरे महल का पुनरुद्धार करवाया गया, इसलिए यह ambika mata का टेंपल है और इसीलिए यह संपूर्ण लोगों का मंदिर है, किसी एक का मंदिर नहीं है। और इस बात को लेकर के यहां पर आपसी विवाद हो गया और इस विवाद के अंदर ये पूरी कहानी कहां से आकर के चली आई, amba mata से लेके अंबिका भवानी तक। और इस वजह से ट्राइबल ग्रुप्स के बीच में साथियों यहां पर फसाद होना शुरू हुआ। यहां पर फसाद होना शुरू हुआ तो लोगों को सेक्शन 295 इंजरीज और defiling place of worship with intent of insult the religion of any class, इसके तहत लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। अब एनालिसिस ये कहता है कि rajasthan में चल क्या रहा है, क्या ये कोई पॉलिटिकल माइलेज लेने की कहानी है? साथियों, इसके अंदर जो पक्ष जिम्मेदार हैं, जो इस प्रकार की घटनाओं को बढ़ावा दे रहे हैं, इसमें पॉलिटिकल पार्टी जो वर्तमान में शासन में है उसके भी एक विधायक का हाथ है। वो विधायक लोगों को भड़काने का प्रयास कर रहे हैं और वो ये तक कह रहे हैं कि जो मीणा कम्युनिटी है वो हिंदू का पार्ट है ही नहीं। और ये मतलब थोड़ी समझ से परे है क्योंकि मैं अब तक इतना ही पढ़ पाया हूं। इनका कहना है कि हम लोग जो हैं, ये रामकेश मीणा करके यहां के एमएलए हैं, इनका कहना है, इनका कहना है स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाने चाहिए, एक सुदर्शन करके चैनल है उसके पत्रकार के ऊपर, और इनका कहना है कि हम लोग जो हैं मीणा कम्युनिटी जो है वो हिंदू कम्युनिटी का पार्ट है ही नहीं। वहीं पर एक और सांसद हैं जो भाजपा से बिलोंग करते हैं, करोड़ी लाल मीणा, वो कह रहे हैं कि आज तक हमने कभी ऐसा देखा ही नहीं कि मीणा जो है वो हिंदुओं से अलग हुए हों। तो ये किसको फायदा और किसको नुकसान पहुंचाएगा, ये आप जैसे लोग बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। पॉलिटिकल मोटिवेशंस के लिए अपनी अपनी पॉलिटिकल पकड़ बनाए रखने के लिए युवाओं को गुमराह करना, जो युवा इस समय रोजगार की समस्या से पीड़ित है, वो युवा जो आज अपनी दिशा को लेकर चिंतित है, देश की मंदी से चिंतित है, उस युवा को एक ऐसा मुद्दा पकड़ा देना जिससे कि उसका पूरा ध्यान सोशल मीडिया पर रहे, जिस ये एक सोची समझी रणनीति भी हो सकती है जिसके तहत युवाओं को कैसे मोटिवेटेड रखा जाए, तो चलिए एक ऐसा इंसिडेंट कर दिया जाए। ये साथियों समझ से परे है, लेकिन हाँ, अंकित परिवार और हमारे देश के जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं उनमें शायद इतनी समझ जरूर हो कि वो देश में इस प्रकार का जहर घोलने वाले, चाहे वो झंडा लगाने वाले चाहे झंडा नहीं लगाने वाले, ये जितने भी लोग हैं इनका सोशल बायकॉट किया जाए। मतलब इनको समझाया जाए कि भैया प्लीज जी लेने दो, हमारे जीवन की प्राथमिकताएं सबसे पहले रोटी कपड़ा मकान है, पहले वो हमें दिलवा दो, जो आपके घर चल रहे हैं उससे ज्यादा अच्छा हमारी व्यवस्था करवा दो, फिर ये सब कुछ कर लेना। उम्मीद है आप लोग भी इसी बार इसी प्रकार की विचारधारा रखते होंगे और देश में एक शांति स्थापित हो, देश में हम आपस में लड़ झगड़ करके ना मरे, क्योंकि दुनिया के बहुत सारे देश यही चाहते हैं कि भारत जो कि विविधता में एकता लिए हुए है वो एक साथ कैसे रह सकता है, है ना। तो उम्मीद है कि आप भी मेरी बात समझेंगे और लोगों को समझाएंगे। फिलहाल के लिए तो यही है इस सवाल। यदि आप चाहते हैं मेरे साथ Unacademy पर पढ़ना तो मेरा रेफरल कोड है अंकित टेन, जिसका उपयोग करके आप टेन परसेंट डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं ऑन ऑल Unacademy सब्सक्रिप्शंस। एक अगस्त से सब्सक्रिप्शन महंगे हो रहे हैं। यदि आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहें जिसमें आपको लाइव क्लास, टेस्ट सीरीज और डाउट क्लियरिंग सेशन उपलब्ध हो तो गूगल प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लें। साथियों, आपकी आज और कल स्पेशल क्लासेस नहीं है। मंडे के दिन पूरा वीकली रिवीजन का क्लास रखना प्रस्तावित है, यदि समय उपयुक्त रहा तो आपको इंफॉर्मेशन मंडे को ही दे दी जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें और अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस।